हेलो दोस्तों, Lucent Chemistry GK की इस वीडियो में आपका welcome है। तो आज डिस्कस किए जाएंगे इंपॉर्टेंट Chemistry GK question जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर पूछे जा चुके हैं और नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों आप डेली Lucent Chemistry GK की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो study read out चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए दोस्तों। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हीरा क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, एक तत्व का उदाहरण है हीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो अमोनिया है वह है रासायनिक यौगिक, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। तो इसमें नाइट्रोजन भी होती है, हाइड्रोजन भी होती है, तो इस प्रकार से यह एक रासायनिक यौगिक है। नेक्स्ट है, शुद्ध तत्व कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो सोडियम है वह एक के अलावा कांच मिश्रण है और सीमेंट भी मिश्रण है, मतलब ये बहुत सारे पदार्थों को मिलाकर बनाया गया है। जहाँ पर शुद्ध तत्व की बात हो रही है तो सोडियम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने परमाणु सिद्धांत की खोज की? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, John Dalton ने की थी परमाणु सिद्धांत की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, न्यूट्रॉन है एक अस्थायी कण का। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो न्यूट्रॉन होता है उस पर कोई भी आवेश नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु विद्युत क्या होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो परमाणु होते हैं वह विद्युत के उदासीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, J J Thomson ने की थी इलेक्ट्रॉन की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रदरफोर्ड ने की थी प्रोटॉन की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, James Chadwick ने की थी न्यूट्रॉन की खोज। तो आपको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इन दोनों की खोजकर्ता आपको याद होना चाहिए, क्योंकि मोस्टली एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणुवीय नाभिक की खोज कौन किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रदरफोर्ड ने की थी परमाणुीय नाभिक की खोज। नेक्स्ट है, एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बोस है। जो वैज्ञानिक भारतीय मूल के, उनका नाम जुड़ा हुआ है विशिष्ट मूल कण से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस परमाणु में नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो हाइड्रोजन होता है उसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है, क्योंकि जो इसका इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं उनकी संख्या एक होती है, इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, de Broglie ने की थी इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज। नेक्स्ट है, तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, परमाणु कहा जाता है तत्व के सबसे छोटे से छोटे भाग को, और उससे बड़े भाग को अणु कहा जाता है। नेक्स्ट है, डॉल्टन ने परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन से सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, परमाणु है, जो कि सबसे छोटा तत्व होता है किसी भी पदार्थ का, और वह स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। नेक्स्ट है, किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इलेक्ट्रॉन की संरचना पर निर्भर करते हैं परमाणु के गुण। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योगफल को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उसे पदार्थ का द्रव्यमान कहते हैं, जब न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या को जोड़ दिया जाता है। नेक्स्ट है, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अल्फा किरणों के प्रकीर्णन से किया जा सकता है नाभिक के आकार का आकलन। नेक्स्ट है, नाभिक के धनावेश होने की खोज की थी, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रदरफोर्ड ने की थी नाभिक के धनावेश होने की खोज। नेक्स्ट है, परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सी बारह, बोले तो कार्बन बारह होता है परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने आणविक सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, John Dalton ने किया था आणविक सिद्धांत का प्रतिपादन। नेक्स्ट है, किसी परमाणु के बाहरीतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं बाहरीतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम संख्या। नेक्स्ट है, सोडियम परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दस होती है सोडियम जो परमाणु है उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या। नेक्स्ट है, परमाणु का द्रव्यमान किन मौलिक कणों पर निर्भर करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या पर निर्भर करता है परमाणु का द्रव्यमान। नेक्स्ट है, अनिश्चितता किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हाइजेनबर्ग ने किया था अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन। नेक्स्ट है, नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने किन कणों की सहायता से की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अल्फा कणों की सहायता से की थी नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने। नेक्स्ट है, किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति निर्भर करती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संयोग किसी तत्व की। नेक्स्ट है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, परमाणु की संख्या पर निर्भर करते हैं किसी तत्व के रासायनिक गुण। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे विभाजित नहीं किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो फोटोन है उसे विभाजित नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा धनायन, परमाणु और नाभिक, इन तीनों को विभाजित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रियता की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Henri Becquerel ने की थी रेडियो सक्रियता की खोज। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रियता किसका गुण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नाभिक का गुण होता है रेडियो सक्रियता। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्यूरी होती है रेडियो सक्रियता की इकाई, क्योंकि रेडियो सक्रियता जो पदार्थ है उनकी खोज मैडम क्यूरी ने की थी, इसलिए इस, इनकी जो इकाई है वह क्यूरी है। नेक्स्ट है, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रदरफोर्ड ने की थी अल्फा और बीटा किरणों की खोज। नेक्स्ट है, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, फेराडे ने की थी एक्स किरणों की खोज। नेक्स्ट है, गामा किरणों की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रदरफोर्ड ने की थी गामा किरणों की खोज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से समभारिक का निर्माण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बीटा किरणों के उत्सर्जन से होता है समभारिक का निर्माण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बीटा किरणों के अंदर होता है ऋण आवेश। नेक्स्ट है, बीटा किरणों किस प्रकार के आवेश वहन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऋणात्मक आवेश वहन करता है बीटा किरणें। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस किरण का आयतन क्षमता सबसे कम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो गामा किरणें हैं उनकी आयतन क्षमता सबसे कम होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस किरण की अवेद्यता क्षमता सबसे अधिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वह सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, uranium dating से किया जाता है पृथ्वी की आयु का आकलन। नेक्स्ट है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Otto Hahn ने किया था परमाणु बम का आविष्कार। नेक्स्ट है, परमाणु पर कार्य करता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है परमाणु शक्ति संयंत्र। नेक्स्ट है, सूर्य की ऊर्जा उत्सर्जित होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया से होती है सूर्य में ऊर्जा का उत्सर्जन। नेक्स्ट है, कार्बन डेटिंग निम्नलिखित में से किसकी आयु निर्धारण हेतु प्रयोग की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जीवाश्म की जो आयु है उसे निर्धारण करने के लिए यूज किया जाता है कार्बन डेटिंग का। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तीन होती है हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या।
नेक्स्ट है, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पोलोनियम के पाए जाते हैं सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से समभारिक उत्पन्न होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बीटा किरणों के उत्सर्जन से होते हैं समभारिक उत्पन्न। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस यौगिक की आकृति चतुष्फलकीय होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, carbon tetrachloride की जो आकृति है वह चतुष्फलकीय होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित यौगिकों में से किसमें आयनिक बंध नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो मीथेन का यौगिक है जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर, मतलब एक कार्बन के चार जो हाइड्रोजन जुड़ी होती है उसमें कोई भी आयनिक बंध नहीं होता है, सभी ये सिग्मा बंध होते हैं। इसके अलावा कैल्शियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, इन दोनों के अंदर आयनिक बंध पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऑक्सीकरण कहते हैं इलेक्ट्रॉन को त्यागने की प्रकृति को। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अवकरण कहते हैं जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। नेक्स्ट है, पोलोनियम के समस्थानिकों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सत्ताईस होती है पोलोनियम में समस्थानिकों की संख्या। नेक्स्ट है, रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाली रेडियो आइसोटोप्स कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कोबाल्ट सिक्सटी का यूज किया जाता है कैंसर के इलाज में। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सीकरण कहते हैं इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति को। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन के जलने से संबंध प्रक्रिया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सीकरण है हाइड्रोजन के जलने से संबंधित प्रक्रिया। नेक्स्ट है, लोहे पर जंग लगना किसका उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऑक्सीकरण का उदाहरण होता है लोहे पर जंग लगना। नेक्स्ट है, प्रकाश ऑक्सीकरण प्रक्रिया शुरू की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश के द्वारा शुरू की जाती है प्रकाश ऑक्सीकरण प्रक्रिया। नेक्स्ट है, वे पदार्थ जो जलकर ऊष्मा प्रदान करते हैं क्या कहलाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इन पदार्थों को ईंधन कहते हैं जो कि जलकर ऊष्मा प्रदान करते हैं। नेक्स्ट है, प्राकृतिक गैस में मुख्यतः क्या रहता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मीथेन रहती है प्राकृतिक गैस में। नेक्स्ट है, गोबर गैस में मुख्यतः होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मीथेन पाई जाती है गोबर गैस में। नेक्स्ट है, अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लवण कहते हैं। जब अम्ल और क्षार दोनों के अंदर अभिक्रिया होती है तब लवण बनते हैं। नेक्स्ट है, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्षारीय होता है अमोनियम क्लोराइड का विलयन। नेक्स्ट है, एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 7.35 से 7.45 के बीच में होता है। जो सामान्य व्यक्ति होता है उसका जो ब्लड होता है उसका पीएच का मान। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन के खोजकर्ता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केवेंडिश है हाइड्रोजन के खोजकर्ता। नेक्स्ट है, किसी तत्व को रसायन में आवारा तत्व की संज्ञा दी जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो हाइड्रोजन तत्व है उसे आवारा तत्व की संज्ञा दी जाती है। इसलिए जो आपने आवर्त सारणी देखी होगी उसमें सबसे टॉप पे रखा जाता है हाइड्रोजन को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अधातु नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो एल्यूमिनियम है वह एक अधातु नहीं है क्योंकि ये तो धातु का उदाहरण है। इसके अलावा सल्फर, कार्बन और नाइट्रोजन ये तीनों अधातु है। नेक्स्ट है, पोट्रे पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नाइट्रेटस के रूप में लेते हैं नाइट्रोजन को पौधे। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक परमाणीय गैस है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो हीलियम है वह एक एक परमाणीय गैस है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसको अविलायक कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पानी को कहते हैं सार्वत्रिक अविलायक। नेक्स्ट है, निम्न पौधों में से केवल एक ही तत्व बना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हीरा है, जो कि केवल एक ही तत्व से बना है। इसके अलावा कांच, पानी और बालू ये तीनों मिश्रण के उदाहरण हैं क्योंकि काफ़ी सारे तत्वों को मिलकर बने हैं। नेक्स्ट है, वह गैस जो वनस्पति के निर्माण में प्रयुक्त होती है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, hydrogen gas का प्रयोग किया जाता है वनस्पति के निर्माण में। नेक्स्ट है, तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्लोरीन है, जो कि उर्वरक में नहीं पाया जाता है। इसके अलावा हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ये दोनों तत्व उर्वरक में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे कठोर पदार्थ कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हीरा होता है सबसे अधिक कठोर पदार्थ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक अतिशीतित द्रव है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कांच है, जो कि एक अतिशीतित द्रव पदार्थ का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन हरित गृह गैस है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, बोले तो सल्फर डाइऑक्साइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, ये तीनों हरित गृह गैस है। नेक्स्ट है, फास्फोरस प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रोटीन में पाया जाता है फास्फोरस प्रचुर मात्रा में। नेक्स्ट है, हीरे का एक कैरेट में कितने मिलीग्राम का होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 200 मिलीग्राम का होता है हीरे का एक कैरेट। नेक्स्ट है, अधातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्षारीय प्रकृति के होते हैं अधातु के ऑक्साइड। नेक्स्ट है, आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, carbon dioxide जो गैस है उसका प्रयोग किया जाता है आग को बुझाने के लिए। नेक्स्ट है, हंसाने वाली गैस है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो नाइट्रस ऑक्साइड है वह एक हंसाने वाली गैस है। अगर आप इस गैस को छोड़ दोगे तो सामने वाला व्यक्ति हंसने लग जाएगा। नेक्स्ट है, सूर्य में होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हाइड्रोजन और हीलियम पाया जाता है सूर्य के अंदर। नेक्स्ट है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीजन तत्व पाया जाता है मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में। नेक्स्ट है, रबर के वल्कनीकरण से उसमें मिलाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सल्फर मिलाया जाता है रबर के वल्कनीकरण में। नेक्स्ट है, नाभिकीय रिएक्टर में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विमंदक के रूप में किया जाता है नाभिकीय रिएक्टर में ग्रेफाइट का उपयोग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, hydrogen gas बदल जाती है न्यूनतम जो तापमान होता है उसमें द्रव अवस्था में। नेक्स्ट है, ऑटोमोबाइल द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदायक गैस जिसे वायु प्रदूषण होता है निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, carbon monoxide gas निकलती है, जो कि ऑटोमोबाइल जो कि हमारे व्हीकल होते हैं, बाइक हो गया, कार हो गई, ट्रक हो गए, इन सभी से यह नुकसानदायक गैस निकलती है। नेक्स्ट है, विसंक्रमण के बाद जल में उपलब्ध क्लोरीन की मात्रा को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अवशिष्ट क्लोरीन कहते हैं, जब विसंक्रमण के बाद में भी जल के अंदर क्लोरीन उपस्थित होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रोजन एक ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और नाइट्रिक ऑक्साइड ये तीनों ग्रीन हाउस गैस के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है, जल का शुद्धतम रूप है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो वर्षा का जल होता है वह जल का सबसे शुद्धतम रूप होता है। नेक्स्ट है, बैटरी के निम्न में से किस एसिड का प्रयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, hydrochloric acid का, बोले तो एच सी एल का प्रयोग किया जाता है बैटरी में एसिड के रूप में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्रमुख ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, carbon dioxide है, जो कि मुख्य ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट है, मौसमी गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, helium gas भरी जाती है, जो कि वायु से हल्की गैस होती है। नेक्स्ट है, हीरा और ग्रेफाइट होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये कार्बन के अपरूप होते हैं, हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन।
नेक्स्ट है, कार्बन डेटिंग निम्न में से आयु निर्धारक हेतु प्रयुक्त होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जीवाश्म की जो आयु निर्धारण है वह करती है कार्बन डेटिंग। नेक्स्ट है, दिया सिलाई का नोक में क्या रहता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लाल फास्फोरस रहती है दिया सिलाई की नोक में। नेक्स्ट है, हीरे का खनिजीय बनावट क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कार्बन होती है हीरे की खनिजीय बनावट। नेक्स्ट है, हीलियम की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लोकेयर ने की थी हीलियम की खोज। नेक्स्ट है, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जीनोन है, जो कि एक अक्रिय गैस है और सर्वाधिक यौगिक बनाती है। तो दोस्तों आज का ये Lucent Chemistry GK का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइए। और अभी तक study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। थैंक यू दोस्तों।